हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबके आपके अपने YouTube channel self study with Kundan Kumar में। आज हम पढ़ने वाले हैं psychology, जिसका नाम है मनोविज्ञान। इसे हम मानव शास्त्र भी कह सकते हैं या मनोविज्ञान। चैप्टर 1 पढ़ेंगे। आप सब कह रहे थे कि सर psychology psychology chapter 1 का लाइए, इसीलिए आप सबके डिमांड पे ही चैप्टर 1 लाया गया। और इसमें अच्छा खासा आप व्यू कीजिए और आप इसे अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, तब हम आगे चैप्टर 2 भी लाने का कोशिश करेंगे। अगर जब तक आप सबका सपोर्ट नहीं होगा तब तक हम ये लाना संभव नहीं है, ठीक है। और जो पढ़ने वाले मनोवैज्ञानिक गुणों में विभिन्नता है। और देखिए psychology का अर्थ हम कुछ समझा देते, ठीक है। और psychology क्यों स्टूडेंट बहुत लेते हैं और psychology का अर्थ क्यों होता है, तो देखिए psychology का अर्थ ये है कि आपने देखिए ये आप होगे, ठीक है, चलिए मान लीजिए आप हैं, ठीक, और यहाँ पे आपके कोई दोस्त या कोई रिश्तेदार या आपके कोई है, ठीक है, जैसे आपके कोई भी है मान लीजिए, तो आपको इसको देखते मात्र ना आप क्या सोचने लगेंगे कुछ कि ये क्या किया हुआ, इसके बारे में आप जानना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। जो आपके सामने है ना उसके बारे में मन में क्या चल रहा है नहीं चल रहा, ये सब आप जानना स्टार्ट हो जाएगा, आपके मन में हो जाएगा, ठीक है। psychology का अर्थ यही है, ठीक है। और इसके माध्यम से आप किसी भी आदमी को पहचान सकते हैं कि हाँ ये कैसा है, psychology के अर्थ से। psychology एक ऐसा विषय है जिसमें आपको अच्छा से अच्छा नॉलेज आ जाएगा तो अच्छा रहेगा आपके लिए। और आज जो हम जो भी क्वेश्चन लाए हैं तो मोस्ट vvi question objective है, और जो भी पढ़ेंगे अभी ऑब्जेक्टिव पढ़ेंगे। और आप सबका अगर सपोर्ट रहा तो Subjective Subjective भी लाना स्टार्ट कर देंगे, और प्लस में वीवीआई मॉडल पेपर ये सब लाना स्टार्ट कर देंगे। बाकी आप सबका सपोर्ट होना चाहिए, तो अभी आप सब शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों में ताकि आगे का वीडियो आना स्टार्ट हो जाए। जो भी अगर psychology आपका नहीं है तभी शेयर कर दीजिए, ठीक है। और अगर आप चैनल पर फर्स्ट आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आता रहे। और ऑनलाइन टेस्ट भी होता है यूट्यूब पे ही, हाँ ऑनलाइन टेस्ट यूट्यूब के बाद टेलीग्राम पे यूट्यूब होता है, जहाँ पर आपको स्पेशल टेस्ट पूरा लिया जाता है। आप चाहे तो टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, उसके लिए हम लास्ट में बता दें कैसे ज्वाइन कर सकते हैं। और आपको PDF भी फ्री में मिलेगा, कोई पैसा नहीं लेंगे हम। चलिए ये आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन आ गया। देखिए अब आपको क्या करना है, जिस भी क्वेश्चन का आंसर पता हो, जिस भी क्वेश्चन का आंसर पता हो कमेंट बॉक्स में करते चलिए, ठीक है। अब जब तक कमेंट बॉक्स में करते चलेंगे ना तो आपका कुछ प्रैक्टिस सेट होता चलेगा और इसे हम अच्छा से अच्छा आपको पढ़ाने में कोशिश करेंगे। तो चलिए हम अपने फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब इसमें कहा जा रहा है, देखिए फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किसने बुद्धि को व्यक्ति सार्वभौमिक क्षमता के रूप में परिभाषित किया है। तो इसमें राइट आंसर क्या होगा था हमारा, ये वेसलर होगा या बीने होगा या गार्डन होगा, या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें राइट आंसर जो हमारा होगा क्या होगा, ये बीने होगा, ठीक है। इसका पूरा नाम अल्फ्रेड बीने था, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलिए आपको ये पता चल गया, चलिए बहुत अच्छा, आगे चले, चलिए हम आगे चलते हैं।
ये आपके सामने दो नंबर क्वेश्चन है कि रेवन प्रोग्रेसिव मैट्रिक किस तरह का बुद्धि का परीक्षण है। ये जो रेवन होता है ना, रेवन प्रोग्रेसिव मैट्रिक परीक्षण किस बुद्धि परीक्षण का होता है? तो ये शाब्दिक बुद्धि परीक्षण या अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण, क्रियात्मक बुद्धि परीक्षण, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसमें से आपको कमेंट करना कि इसमें से राइट आंसर क्या है। जल्दी जल्दी कमेंट करेंगे, बहुत अच्छा। चलिए आपसे कमेंट आ रहा है कि बी, चलिए ठीक है, बहुत अच्छा। इसमें राइट आंसर होगा हमारा अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण होता है, ठीक है। रेवन का जो रेवन होता है ना प्रोग्रेसिव, इसके बारे में बताया जाता है, बी हमारा राइट आंसर है। चलिए बहुत अच्छा, अब आगे चले। ये आपके सामने तीन नंबर क्वेश्चन है कि किसने बुद्धि का त्रितत्वीय सिद्धांत का प्रतिपादन किया। अब देखिए इसमें कंफ्यूज होने वाला बात है कि तृतीय बोला जा रहा है, अब द्वितीय तृतीय ये अलग बात है। तो इसके राइट आंसर होगा स्पीयरमैन या गार्डेनर या थर्मसन या स्टर्नबर्ग। तो इसमें जो राइट आंसर हमारा होगा कौन सा होगा, तो ये स्पीयरमैन होगा, ठीक है। और आपको बता दें कि स्पीयरमैन है ना, वो 1911 में, कब 1911, सॉरी 1911 होगा, ये 1911 में क्या करता है, तृतीय तत्व का अथी करता है, प्रतिपादन करता है। और जो ये है ना स्पीयरमैन, ये ब्रिटेन के रहते हैं, ठीक है। कहाँ के थे, ब्रिटेन के। पहले दो ही कारक ही शब्द था, लेकिन फिर बाद में एक जोड़ दिया गया है। स्पीयरमैन ने ये क्या क्या एक और जोड़ दिया, तीन कर दिया। पहले दो ही था, बाद में तीन कर दिया। और तीनों का नाम आप जानना चाहते हैं तो सामान्य कारक, फर्स्ट में इसका सामान्य कारक है और सेकेंड में है विशिष्ट कारक और समूह कारक। सामान्य मतलब जीवन वन के बारे में, विशिष्ट मतलब अपने गांव, और समूह मतलब किसी पंचायत पंचायत में देखे होंगे, समूह के बारे में बताना है, उसमें आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे चलते हैं। ये आपके सामने चार नंबर क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन वी वी आई के तौर पे रख लीजिए, बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। अमूर्त, अमूर्त चिंतन की योग्यता की बुद्धि किसने कहा है? इसमें बोला जा रहा है कि अमूर्त चिंतन है ना, इसकी योग्यता की बुद्धि का किसने कहा है? तो टर्मन ने, वेस्लर ने, या स्टर्न ने, या बंकिंघम, बंकिंघम ने कहा था। तो किसने कहा था? तो फटाफट कमेंट करेंगे। चलिए बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। चलिए इसमें राइट आंसर हमारा टर्मन हमारा राइट आंसर होगा, ए हमारा राइट आंसर। जितने भी ए लगाए हैं उन सबका बहुत अच्छा है। अभी जिसने भी लाइक नहीं किया है, लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और इसे शेयर भी कर दीजिए, ठीक है। चलिए ये आपके सामने पाँच नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से संस्कृत मुक्त परीक्षण कौन सा है। ये जो संस्कृत मुक्त परीक्षण है ये कौन सा है? तो इसमें बिने साइमन कमीशन या बेसलर बुद्धि परीक्षण या कैटल बुद्धि परीक्षण या इनमें से सभी। इनमें से सभी तो नहीं होगा, ठीक है, इनमें से सभी नहीं होगा। सभी स्टूडेंट क्या करते हैं, इनमें से सभी लगा देंगे, हर बार ही इनमें से सभी नहीं होता है, ठीक है। सोचते हैं कि सर सभी इनमें से सही होगा, लेकिन ये गलत है, ठीक है। तो इसमें राइट हमारा होगा कॉटेल बुद्धि परीक्षण होगा, बी सी हमारा राइट आंसर है, ठीक। चलिए बहुत अच्छा, इसमें से भी आपका राइट आंसर सी निकल के आ गया। जितने भी लोग सी लगाए हैं उन सबका बहुत अच्छा है। चलिए आगे चलते हैं।
ये आपके सामने छः नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन शाब्दिक बुद्धि परीक्षण है। अब इसमें बोला जा रहा है कि शाब्दिक बुद्धि परीक्षण कौन सा है, तो पास एलांग परीक्षण, धन निर्माण परीक्षण या स्टोनफोर्ड बिने परीक्षण या इनमें से सभी। तो इसे फटाफट कमेंट करेंगे आप सब जल्दी जल्दी। चलिए बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, चलिए बहुत अच्छा, जल्दी जल्दी कमेंट करेंगे, जितने भी स्टूडेंट फटाफट कमेंट करेंगे। चलिए आप सबका सी आंसर आ रहा है, चलिए बहुत अच्छा, सी जितने भी स्टूडेंट सी लगाए उन सबका अच्छा है। चलिए आगे चलते हैं। ये आपके सामने सात नंबर क्वेश्चन है कि बुद्धि के द्विकारक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया। तो हम आपको पहले भी बोले कि त्रिकारक, तो मतलब बुद्धि के त्रिकारक के पता है तो कौन थे, स्पीयरमैन थे, ठीक। और ये 1911 में किए हुए थे, ठीक है। और ये जो द्विकारक है ये 1904 में किए थे, कितना में, 1904 में। और तृतीय का किए थे कितना, 1911 में, ठीक। इसमें कोई कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है। तो इसमें कौन हो रहा है हमारा, ए हमारा राइट आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं। ये आपके सामने आठ नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन गिलफोर्ड वे त्रिमात्रात्मक सिद्धांत का कारक नहीं है। इसमें कारक नहीं पूछा जा रहा है, तो क्या होगा, तो संक्रिया या संख्यात्मक योग्यता, विषय वस्तु या उत्पाद। इसमें राइट आंसर फटाफट कमेंट करेंगे जितने भी स्टूडेंट हैं तो फटाफट कमेंट। क्या होगा, तो संख्यात्मक योग्यता, संख्या के बारे में योग्यता होता है, ठीक है, उसी के बारे में बोला, तो ये हमारा बी हमारा राइट आंसर है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। ये आपके सामने नौ नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सर्व सर्जनात्मक चिंतन की अवस्था नहीं है, सर्जनात्मक चिंतन की अवस्था नहीं है, तो क्या होगा, उद्भवन, धारण, सत्यापन या तैयारी। तो इसमें राइट आंसर फटाफट कमेंट करेंगे, क्या होगा। चलिए बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, आप सबका धारण राइट आंसर है। चलिए बी हमारा राइट है, बहुत कम टाइम में आप सबका कमेंट मतलब पूरा कंप्लीट कर दें, ठीक। अब चलिए आपके सामने दस नंबर क्वेश्चन है कि मानसिक उम्र मापक है, मानसिक उम्र मापन किससे होता है, तो बुद्धि के निरपेक्षता से या काला अनुक्रमिक आयु का या वास्तविक आयु का, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें फटाफट कमेंट करेंगे जितने भी स्टूडेंट हैं फटाफट कमेंट करेंगे। चलिए बहुत अच्छा, ए हमारा राइट आंसर, इसमें भी ए हमारा राइट आंसर, ठीक है, बुद्धि के निरपेक्षता स्तर का है, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर है। इसमें कुछ डिटेल नहीं बताने वाला है, इसलिए आप सबको डिटेल नहीं पढ़ा रहे, ठीक है। ज़्यादातर होता है ना डिटेल पढ़ाने वाला रहता है तो डिटेल में ही पढ़ाते हैं, ऐसा नहीं कि डिटेल में नहीं पढ़ाते, आप दूसरे चैप्टर को देख सकते हैं, इसमें डिटेल ही पढ़ाते हैं, बट इसमें कोई डिटेल पढ़ाने वाली बात नहीं है, इसीलिए डिटेल में नहीं पढ़ा रहे हैं। जस्ट मॉडल पेपर लाएंगे तो आपको और अच्छा लगेगा पढ़ने, उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन कॉल कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आता रहेगा। चलिए आपके सामने ग्यारह नंबर की बुद्धि के विषय पर शोध कार्य करने वाले पहले वैज्ञानिक कौन थे, मनोवैज्ञानिक कौन थे। तो इसमें जो बताना है कि बुद्धि के शोध पर कौन सबसे पहले किया था, तो आपको पता है कि बीने साहब ने किया था। कौन किए थे, बीने साहब। इसने ने क्या किया कि मनोवैज्ञानिक मतलब जो मानव जीवन psychology है ना, उसके बारे में जो मानव कैसे करता है और किसी को कैसे समझ पाते हैं हम कि ये कैसा आदमी है, ये गलत है कि सही है, वो समझने की कला किसके पास था, तो स्पीयरमैन के पास था, नहीं सॉरी बीने साहब के थे, ठीक, अल्बर्ट अल्फ्रेड बीने के, अल्फ्रेड बीने के, ठीक है, इसका नाम था अल्फ्रेड बीने।
चलिए इसमें तो राइट आंसर हमको पता चल गया कि बी हमारा राइट आंसर है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। जो ये मनोवैज्ञानिक है ना, ये अल्फ्रेड बिने, ये मनोवैज्ञानिक की तरह से सोच सोच कर कैसे किया ही है। चलिए अब आपके सामने बारह नंबर क्वेश्चन है कि बुद्धि के कितने प्रकार है। अब जो देखिए बुद्धि आपके पास है वो कितने प्रकार के, तीन प्रकार, एक प्रकार, दो प्रकार, चार प्रकार। तो इसमें जो हमारा राइट आंसर होगा तो ये तीन प्रकार के बुद्धि होते हैं, ठीक है, इसमें कोई कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है, तीन प्रकार के बुद्धि होते हैं, ये हमारा राइट आंसर है। चलिए आगे चलते हैं। ये आपके सामने तेरह नंबर क्वेश्चन है, एक औसत व्यक्ति की बुद्धि लब्धि का प्रसार क्या है। ये बुद्धि है कि एक औसत बुद्धि, एक औसत व्यक्ति की बुद्धि लब्धि मतलब जो औसत सामान्य व्यक्ति जिसका कितना होना चाहिए सिंपल होगा, और इसके हम किससे नापते थे, आईक्यू से, ठीक है, आईक्यू के इंटेलिजेंट क्वेश्चन, ठीक है, इससे हम नापते हैं। आईक्यू का फुल फॉर्म क्या होता है, तो आईक्यू, आईक्यू का फुल फॉर्म होता है इंटेलिजेंट क्वेश्चन, ठीक है, इससे हम नापते हैं। तो यह कितना होना चाहिए सामान्य व्यक्ति, जैसे जीवन में देखिए कोई न ज़्यादा तेज हो न ज़्यादा मूर्ख हो, ठीक है, आपको आपका समझ समझ रहे हैं ना, जैसे मान लीजिए एक तेज स्टूडेंट, एक ऐसे छोटा कम है और ये सबसे बहुत है, तो ये सामान्य बोला जा रहा है। तो सामान्य के कितना होना चाहिए, तो ये कितना, तो एक सौ नब्बे से एक सौ दस के बीच होता है, ठीक है। और सबसे जैसे बहुत ऐसे ऐसे साइंटिस्ट है ना जिसका साठ, एक सौ साठ रहता है, किसी का एक सौ बासठ रहता है। जैसे आपसे, जैसे हम आपसे कहोगे ना किसी स्टूडेंट बहुत तेज है ना तो उसका एक सौ दस से प्लस रहता है, ठीक है, एक सौ दस से प्लस रहता है। किसी किसी का सौ रहता है, किसी किसी का नब्बे रहता है, किसी किसी का एक सौ बीस भी रहता है, ठीक है। ये माइंड के बारे में बताया जा रहा है, बुद्धि लब्धि इसी को कहते हैं। चलिए ये आपके सामने थॉर्नडाइक के अनुसार बुद्धि कितने प्रकार के, अब देखिए थॉर्नडाइक बुद्धि अभी जस्ट बताइए बुद्धि कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के। तो ये हमारा राइट आंसर। किसी प्रकार पूछा जा सकता है, नहीं कि ऐसा नहीं कि इसी प्रकार पूछा जा सकता है। ये बुद्धि के बारे में, बुद्धि कितने प्रकार, तीन प्रकार के, राइट। ये चलिए आगे चलते हैं। ये देखिए आपके सामने पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, वाह किसा तीर पड़ गया कि प्राथमिक मा, मानसिक योग्यता के सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया। ये जो है प्राथमिक मानसिक योग्यता के सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया, तो किसने किया था, तो गार्डनर किया था या थर्स्टन किया था या लिटरकर या गिलफोर्ड ने। तो इसमें राइट आंसर फटाफट कमेंट करिए, जितने भी स्टूडेंट हैं फटाफट कमेंट करेंगे। चलिए बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। तो इसमें जो हमारा राइट आंसर क्या है, थर्स्टन के साथ हुआ था, ये बी हमारा राइट आंसर है। चलिए बहुत अच्छा। ये आपके सामने पंद्रह न सोलह नंबर क्वेश्चन है कि बहुबुद्धि का सिद्धांत किसने, बुद्धि देख सॉरी कि बहुबुद्धि का सिद्धांत प्रतिपादित किया। देखिए ये जो बहुबुद्धि है वह किसने सिद्धांत दिया, तो मर्फी ने या गार्डनर ने या गिलफोर्ड ने या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें राइट आंसर फटाफट कमेंट करेंगे। चलिए बहुत अच्छा, किसने किया था, तो गार्डनर ने किया था, ये हमारा राइट आंसर है। और ये कब किया था, तो उन्नीस सौ तिरासी में किया था। आपसे पूछा जा सकता है कि बहुबुद्धि परि बहुबुद्धि का सिद्धांत गार्डनर ने कब किया था, तो क्या बताइएगा, उन्नीस सौ तिरासी में, राइट आंसर हमारा। चलिए ये आपके सामने सत्रह नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में कौन बुद्धि परीक्षण नहीं है। अब आपसे पूछा है कि बुद्धि परीक्षण नहीं है, तो ये देखिए आपके बीने सा, बीने साइमंस टेस्ट ये तो आप पढ़े ही है, ब्लॉक डिजाइन टेस्ट या पास ए लॉन्ग टेस्ट ये भी पढ़े हैं, ठीक है, लेकिन टी ए टी ये नहीं पढ़े, ठीक है, तो हमारा डी हमारा राइट आंसर है। जब आप बुक पढ़िएगा ना तब आप सबको अच्छा लगेगा। अगर आप सब बोले कि सर सब्जेक्टिव लाइए तो हम आपके लिए सब्जेक्टिव लेके आएंगे, लेकिन आप सब बोलिएगा तब नहीं लेके बोलिएगा तो नहीं लेके आएंगे। आपको क्या करना है कि कमेंट बॉक्स में करना है कि सर सब्जेक्टिव का लाइए और मॉडल पेपर लाइए, ठीक है, ऐसे बोलिए कि सर मॉडल पेपर के कुछ लाइए, अच्छा अच्छा इंटरेस्टिंग वीडियो, हमको अच्छा लग रहा है आपका वीडियो, ऐसा कुछ कमेंट कीजिए ताकि हम आपको लाने की कोशिश करेंगे, आपके फरमाइश को पूरा कर सकें, ठीक है। चलिए ये आपके सामने 18 नंबर की बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत कब स्थापित हुआ था, तो हम आपको पहले बताएं कि द्विकारक पूछा रहा तो द्विकारक 1904 में हुआ था, ठीक है, और त्रिकारक हुआ था 1911 में, ठीक, इसमें कोई कंफ्यूज नहीं होना है। चलिए आगे चलते हैं। ये उन्नीस नंबर की बुद्धि सीखने की योग्यता है किसने कहा था? ये जो बुद्धि है ना वो सीखने की योग्यता है, यह किसने कहा था? आप सब फटाफट कमेंट करेंगे। चलिए फटाफट, चलिए एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़ देते हैं, ठीक है, ये क्वेश्चन आपके लिए छोड़ देते, उत्तर आपको कमेंट किया, जो भी स्टूडेंट पहले उत्तर देंगे उसका नाम हम कल लेंगे वीडियो में। चलिए ये आपके सामने बीस नंबर क्वेश्चन है कि प्रतिभाशाली बालकों की सबसे बड़ी विशेषता है। ये जो प्रतिभाशाली बालकों हैं इसकी सबसे बड़ी विशेषता क्या हो गया? तो सवे संवेगात्मक परिपक्व, ठीक है, दृढ़ता, सूझ, मौलिकता, मौलिकता होना चाहिए। लिखने में बहुत टाइम गड़बड़ हो गया। चलिए इसमें राइट आंसर क्या होगा? तो सूझ हमारा राइट आंसर, सी हमारा राइट आंसर है। ये संवेग करता ये नहीं ये नहीं होगा, ठीक है, ये गलत होगा। तो राइट आंसर हमारा सी होगा। ये आपके सामने हो गया। किसने कहा कि अमूर्त चिन्ह की योग्यता बुद्धि है? तो हम आपको पहले बताएं कि इसके क्या है, अमूर्त चिन्ह के बारे में पूछा है, तो हम आपको पहले बताए हुए कि इसके बारे में, तो आपको तो गलत नहीं होना चाहिए। कौन सा था? टर्मन साहब बताए हैं। कौन है? तो टर्मन साहब लिखे हैं तो ऐसे गड़बड़, लेकिन टर्मन साहब ऐसे होगा। चलिए राइट आंसर क्या होगा? तो बी हमारा राइट आंसर होगा। चलिए बहुत अच्छा, अब आगे चलते हैं। ये आपके सामने बाईस नंबर के कि बुद्धि तथा सर्जनात्मक के बीच कैसा संबंध है। ये जो बुद्धि और जो सर्जनात्मक है उसके बीच में कैसा संबंध होना चाहिए? तो कैसा संबंध है? देखिए धनात्मक है, नकारात्मक या या तटस्थता है, या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से राइट आंसर क्या होगा? तो ये धनात्मक है, ठीक है। बुद्धि और सर्जनात्मक का बीच कैसा संबंध है? तो धनात्मक का संबंध है। ये हमारा राइट आंसर है। चलिए आगे चलते हैं। ये आपके सामने तेईस नंबर क्वेश्चन है कि, कि थर्स्टन के अनुसार अनुसार बुद्धि कितने प्राथमिक मानसिक योग्यता उपस्थित होता है। तो इसमें बताना कि जो थर्स्टन है ना उसने बुद्धि को कितने प्राथमिक मानसिक योग्यता में उपस्थित किया है। तो पाँच छः सात आठ। तो इसका राइट आंसर जो हमारा होगा क्या होगा? तो ये हमारा राइट आंसर होगा, ठीक।
ये आपके सामने चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि साइमन प्रथम बुद्धि परीक्षण को विकसित किया किस वर्ष। अब देखिए ये जो साइमन है ना, वो बुद्धि को परीक्षण किया, वो कब किया था, मतलब इसको टेस्ट लिया कि बुद्धि कैसा दिमाग काम करता है, किस प्रकार कार्य करता है, उसी के बारे में परीक्षण लेना कर दिए। तो वह कब किए थे, तो उन्नीस सौ आठ में, उन्नीस सौ पाँच में, उन्नीस सौ छः, उन्नीस सौ बारह। तो इसमें जो हमारा राइट आंसर होगा इसमें हमारा उन्नीस सौ आठ में किए थे। कौन, तो साइमन साहब किए थे। किसका, तो बुद्धि का परीक्षण किए थे। ठीक है, चलिए आपके लास्ट क्वेश्चन है कि किसने सर्वप्रथम व्यक्तित्व विभिन्नता को मापा है। ये जो सर्वप्रथम है, सर्वप्रथम किसने व्यक्तित्व को विभिन्नता को मापा है, तो किसने, फ्राइड या गॉल्टन या बीने या इनमें से कोई नहीं। तो किसके बारे में पूछा जा रहा है, तो आपको बताना है। तो ये किस सर्वप्रथम किस, तो बीने के ही बारे में बताइएगा। ठीक, चलिए इसमें भी राइट आंसर पता चल गया। अब देखिए, अब वीडियो का क्या करना है, आपको लाइक कर देना है, ठीक है, और शेयर कर देना है, और सब्सक्राइब किए जो नए नए स्टूडेंट आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। और आपको क्या करना है, इसे लाइक कर देना और शेयर कीजिएगा ना तो सब्जेक्टिव का जल्दी अगर ला देंगे, अब सब्जेक्ट मतलब अभी शेयर कर देंगे वीडियो को ना, तो आपके लिए हम कोशिश करेंगे कि जल्द ऑफ चैप्टर टू भी और सब्जेक्टिव भी क्वेश्चन और मॉडल पेपर भी जल्दी जल्दी ला देंगे अगर शेयर करेंगे तो। अगर आपको ये देखिए PDF चाहिए तो इसके टेलीग्राम के लिंक में ज्वाइन हो जाइए। हाँ, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उससे ज्वाइन हो जाएंगे तो आपको अच्छा रहेगा, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं अगले चैप्टर में, बाय। अगर आप टेस्ट भी देना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, उससे टेस्ट दे सकते हैं। तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, PDF मिल जाएगा। तो बाय, मिलते हैं अगले चैप्टर में, बाय बाय।